Hello everyone, welcome back to Gyanoday for you latest job information YouTube channel. Friend, myself Sunil Kumar PuMa, आप देख रहे हैं Gyanoday for you special latest vacancy की जानकारी देने वाला यूट्यूब चैनल। इसमें आपको सभी डिपार्टमेंट की प्राइवेट व गवर्नमेंट वैकेंसी की जानकारी मिलेगी, चाहे वह स्टेट लेवल की वैकेंसी होगी या सेंट्रल लेवल की वैकेंसी होगी, कोई लिमिटेड कंपनी द्वारा रिलीज़ की गई वैकेंसी होगी, ये सारी जानकारी आपको मिलेगी। तो फ्रेंड, हमारे चैनल ज्ञानोदय 4U में आपको किसी भी डिपार्टमेंट के किसी भी प्रकार के फेक इंफॉर्मेशन यानी कि अफवाह भरी सूचनाएं नहीं दी जाएगी। इसलिए फ्रेंड, चैनल में फर्स्ट टाइम आए हैं और आप चाहते हैं इसी प्रकार आपको लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे सही समय पर और नई वैकेंसी की जानकारी भी मिलती रहे, तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि हमारे आने वाले लेटेस्ट वैकेंसी वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सही समय पर मिल सके और आपको कंप्लीट इंफॉर्मेशन मिल सके। तो चलिए गाइज, एक बार फिर से आप सभी के लिए एक लेटेस्ट वैकेंसी की कंप्लीट इंफॉर्मेशन लेकर प्रस्तुत हुए हैं। तो चलिए आगे देखते हैं कौन से डिपार्टमेंट की वैकेंसी है, कितनी पोस्ट है, क्या एलिजिबिलिटी है। तो फ्रेंड, आज हम nuclear power corporation of India limited द्वारा रिलीज की गई शानदार वैकेंसी के बारे में जानकारी देने वाले हैं। देखिए, इंटरमीडिएट, ग्रेजुएशन, आईटीआई छात्रों के लिए तथा जीएनएम नर्स, BSc nursing छात्राओं के लिए NPCIL द्वारा शानदार वैकेंसी आ गई है। यानी कि ये नर्स के हैं या फीमेल कैंडिडेट के लिए भी है और मेल कैंडिडेट के भी लिए है। और ये कहाँ के, कौन सी वैकेंसी है? Nuclear power corporation of India limited, यानी कि ये Narora atomic power power station द्वारा रिलीज़ की गई है वैकेंसी। तो फ्रेंड, इसका फॉर्म अप्लाई होना भी शुरू हो गया है तीन दिसंबर से। चलिए इसकी कंप्लीट इंफॉर्मेशन लेते हैं और आप अभी तक फॉर्म अप्लाई नहीं किए हैं तो फॉर्म अप्लाई कीजिए। तो चलिए फ्रेंड, आप देखते हैं कि इसमें कौन-कौन से पोस्ट के लिए है, कितने फीमेल के लिए है और कौन से मेल कैंडिडेट के लिए है। तो देखिए, nuclear power corporation of India limited NPCIL has published a latest notification for the recruitment of nurse, stipendiary training, scientific assistant, pharmacist B, operation theatre assistant and steno grade one. तो फ्रेंड, इसमें ये पोस्ट है के लिए वैकेंसी रिलीज़ की गई है। कौन कौन सी है? नर्स है, स्टिपेंडरी ट्रेनिंग है, साइंटिफिक असिस्टेंट फार्मासिस्ट बी के लिए है, ऑपरेशन थिएटर असिस्टेंट के लिए। देखिए, जो ऑपरेशन थिएटर होता है, जहाँ ऑपरेशन किया जाता है, वहाँ पर एक क्या होता है, असिस्टेंट की ज़रूरत होती है। मेल एवं फीमेल दोनों होते हैं। जैसे नर्सेस हैं वो एक असिस्टेंट का काम करते हैं और इसमें मेल कैंडिडेट भी होते हैं। ये हो गया। तो ये कहाँ से रिलीज़ किया गया है? Narora atomic power station unit द्वारा। ये नरवरा पावर स्टेशन कहाँ पर है? ये है उत्तर प्रदेश के बुलंदशहर ज़िले में है।
और देखिए friend, eligible and interested candidate can apply online through official website N P C I L dot career dot C O dot in पर कर सकते हैं। तो फ्रेंड, जो भी कैंडिडेट है इसके लिए इंटरेस्टेड है, फॉर्म अप्लाई करना चाहता है, तो इसकी ऑफिशियल वेबसाइट ये जो येलो कलर से हाईलाइट है N P C I L dot career dot C O V dot in पर जाकर फॉर्म फिल कर सकता है। और फ्रेंड, इस समय फॉर्म फिलिंग हो रहा है। तो चलिए फ्रेंड, अब एक एक पोस्ट के बारे में कंप्लीट में इंफॉर्मेशन देखते हैं। तो देखिए फ्रेंड, अब जानते हैं हम इसकी इम्पोर्टेंट डेट क्या है, एज लिमिट क्या है, टोटल पोस्ट और एलिजिबिलिटी क्या है। तो देखिए, फॉर्म एप्लीकेशन बिगिन थ्री से दिसंबर 2021, यानी कि फॉर्म का जो अप्लाई होना कब से शुरू हो गया, तीन दिसंबर 2021 से। और इसकी फॉर्म एप्लीकेशन के एंड डे क्या है, लास्ट डेट क्या है, 27 दिसंबर 2021 है। इसमें टोटल पोस्ट कितना है, इसमें टोटल पोस्ट है 72 पोस्ट है। तो चलिए अब देखते हैं अलग अलग पोस्ट के लिए। देखिए इसमें फर्स्ट नंबर देखिए, नर्स के लिए टोटल पाँच पोस्ट है और इसमें एज लिमिट है नर्स के लिए अठारह साल से लेकर तीस साल तक। तो अठारह से लेकर तीस साल के जो भी फीमेल कैंडिडेट हैं फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। और एलिजिबिलिटी है इसमें intermediate diploma in nursing, nursing and midwifery, यानी कि आपके पास नर्सिंग के diploma होना चाहिए नर्स के, और आप ट्वेल्व पास होना चाहिए। और देखिए आपके पास अगर नर्स का diploma हो या BSc nursing की हो, या इसमें आपके पास नर्सिंग का diploma हो, ओ सॉरी नर्सिंग के लिए आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए, कम से कम तीन साल का एक्सपीरियंस हो, कहीं भी आप किसी भी हॉस्पिटल में अगर काम किए हुए हैं, कहीं भी अगर काम किए होंगे तो आपको एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट ज़रूर मिला होगा। अगर आपके पास एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है नर्सिंग का तो आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो ये था फ्रेंड ये नर्सिंग के लिए। और देखते हैं नेक्स्ट पोस्ट के लिए। देखिए इसके लिए नेक्स्ट पोस्ट है स्टिपेंडरी ट्रेनी या साइंटिफिक असिस्टेंट के लिए कितनी पोस्ट है, नौ पोस्ट है, जिसमें मैकेनिकल के लिए पाँच पोस्ट है और इलेक्ट्रिकल के लिए दो पोस्ट है और इलेक्ट्रॉनिक के लिए दो पोस्ट है। इस प्रकार ये नौ पोस्ट है। इसमें जिसके पास भी इन सेक्टर में ITI diploma हो, क्योंकि इसमें मैकेनिकल वगैरह जो भी है डिपार्टमेंट ट्रेड है, इसमें आप के पास अगर diploma है तो आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। इसमें एज लिमिट है अठारह से पच्चीस साल, एलिजिबिलिटी है diploma in related post minimum sixty percent mark, यानी कि आप जिस ट्रेड से फॉर्म भरना चाहते हैं तो उस डिपार्टमेंट के आपके पास diploma होना चाहिए सिक्सटी परसेंट मार्क के साथ। और देखिए diploma in engineering three year course, यानी कि आपके पास तीन साल का कोर्स होना चाहिए इंजीनियरिंग में, तो भी आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। जैसे कि पॉलीटेक्निक है, पॉलीटेक्निक मिनिमम थ्री ईयर का कोर्स होता है। और देखिए थर्ड नंबर देखिए फार्मेसी फार्मासिस्ट बी के लिए एक पोस्ट है, इसमें एज लिमिट है अठारह से पच्चीस साल, एलिजिबिलिटी है twelve pass H S C. H S C क्या होता है, इसे ट्वेल्व पास ही बोलते हैं, जिसे कहते हैं हायर सेकेंडरी सर्टिफिकेट।
और इसमें आपके पास two year diploma in pharmacy, अगर फार्मेसी फार्मासिस्ट का फॉर्म अप्लाई करना है तो आपके पास diploma होना चाहिए फार्मासिस्ट से। और देखिए फ्रेंड, इसमें आपके पास कम से कम तीन महीने की फार्मासिस्ट की ट्रेनिंग भी होनी चाहिए। Registration as a pharmacist with central or state pharmacist council, और आपका रजिस्ट्रेशन होना चाहिए किसमें, चाहे आपके स्टेट लेवल की काउंसिल हो या आपके पास गवर्नमेंट यानी कि सेंट्रल लेवल की काउंसिल हो, उसमें आपके पास एक फार्मासिस्ट के रूप में रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। और रजिस्ट्रेशन कब होगा, जब आपके पास सर्टिफिकेट होगा। तो ये है फार्मासिस्ट के लिए। और देखते हैं नेक्स्ट। तो फ्रेंड आप देखते हैं फोर्थ नंबर की पोस्ट ऑपरेशन थिएटर असिस्टेंट के लिए टोटल एक पोस्ट है। इसमें एज लिमिट है अठारह से पच्चीस साल। जो ऑपरेशन थिएटर में सहायक के रूप में काम करते हैं उनके लिए है ये, चाहे वो मेल हो या फीमेल हो। इसमें अठारह साल से लेकर पच्चीस साल के कैंडिडेट फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। एलिजिबिलिटी क्या है इसमें, एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपके पास ट्वेल्व पास होना चाहिए और वो भी साइंस साइड से सिक्सटी परसेंट मार्क्स के साथ। और इसमें आपके पास एक साल का कोर्स होना चाहिए, सर्टिफिकेट होना चाहिए in operation theatre assistant. Operation theatre के पास सर्टिफिकेट कोर्स होना चाहिए। यदि आप कहीं पे काम किए होंगे तो आपके पास सर्टिफिकेट ज़रूर होगा। और देखिए फ्रेंड, इसमें फिफ्थ नंबर देखिए, स्टिपेंडियरी ट्रेनी या ऑपरेटर के लिए टोटल अठारह पोस्ट है। और इसमें भी एज लिमिट कितना है, अठारह साल से लेकर चौबीस साल है। और एलिजिबिलिटी है ट्वेल्व पास, वो भी higher secondary higher secondary certificate है या आपके पास होना चाहिए इंडिया सेकेंडरी सर्टिफिकेट होना चाहिए, वो भी साइंस साइड से होना चाहिए। और देखिए फ्रेंड, इसमें you should have English as one of the subject at least at S S C level exam, यानी कि आपके पास एस एस सी क्या है, सीनियर सेकेंडरी सर्टिफिकेट जो हाई स्कूल पास होता है, उसमें आपका इंग्लिश का सब्जेक्ट के रूप में होना बहुत ज़रूरी है। तो ये था फ्रेंड फिफ्थ नंबर की पोस्ट। और देखते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट देखिए स्टिपेंडरी ट्रेनिंग मेंटेनर के लिए है। इसमें टोटल चौबीस पोस्ट है, जिसमें देखिए आपके पास इसमें मेल कैंडिडेट के लिए बहुत ही शानदार मौका है, क्योंकि जो भी आईटीआई किए हैं फिटर से, ट्रेड से या इलेक्ट्रीशियन से, उनके लिए बहुत ही शानदार पोस्ट है। इसमें एज लिमिट अठारह से चौबीस साल है और एलिजिबिलिटी हाई स्कूल पास, वो भी साइंस साइड से। और आपके पास two year diploma in related trade, आपके पास दो साल का ये होना चाहिए diploma, चाहे आप फिटर से इलेक्ट्रीशियन से हों।
और देखिए कम से कम आपके पास एक साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। वो तो फॉर्म अप्लाई करेंगे तो उसमें शो करेगा कि आपको अपना एक्सपीरियंस शो कर उसमें दिखाना है या नहीं। सेवेंथ नंबर देखिए फ्रेंड, असिस्टेंट ग्रेड वन के लिए ट्वेल्व पोस्ट है, जिसमें एच आर के लिए चार है, एफ एंड ए के लिए पाँच पोस्ट है, सी एंड एम एम के लिए तीन पोस्ट है। तो और देखिए इसमें एज लिमिट है इक्कीस से लेके अट्ठाईस साल। असिस्टेंट ग्रेड और स्टेनो के लिए इक्कीस से लेके अट्ठाईस साल एज लिमिट है। इसमें आपके पास है बैचलर डिग्री किसी भी सब्जेक्ट से होना चाहिए, वो भी मिनिमम फिफ्टी परसेंट मार्क के साथ। और देखिए इसमें कंप्यूटर कोर्स सर्टिफिकेट होना चाहिए जो कि कम से कम छः मंथ का होना चाहिए, जैसे कि डी सी ए है, ए डी सी ए, पी जी डी सी हो, यानी कोई भी कंप्यूटर सर्टिफिकेट होना चाहिए आपके पास जिसमें छः महीने का कोर्स हो कम से कम। और इसमें आपके पास टाइपिंग भी मांगा हुआ है असिस्टेंट ग्रेड वन के लिए, तो <coughs> इंग्लिश टाइपिंग मांगा थर्टी वर्ड पर मिनट। ये था सेवन नंबर की पोस्ट। आप देखते हैं और एट नंबर की पोस्ट देखते हैं किसकी है, स्टेनोग्राफर ग्रेड वन की है। इसमें टोटल दो पोस्ट है, एज लिमिट है इक्कीस से लेकर अट्ठाईस साल। एलिजिबिलिटी है इसमें भी आपके पास बैचलर डिग्री होनी चाहिए किसी भी सब्जेक्ट से, B A, B S C, B com. और इसमें स्टेनोग्राफर टेस्ट होगा अस्सी word per minute in English English steno, यानी इंग्लिश में स्टेनो के टेस्ट होगा अस्सी वर्ड पर मिनट, व टाइपिंग टेस्ट होगा चालीस word per minute in English on PC personal computer system पे। जो इंग्लिश की टाइपिंग होगी कंप्यूटर पर वो चालीस वर्ड पर मिनट होगी और जो स्टेनो की होगी वो अस्सी वर्ड पर मिनट होगा। और इसमें आपके पास minimum six month computer course certificate होना चाहिए। कहने का मतलब ये होता है जिसमें भी कंप्यूटर का सर्टिफिकेट मांगा है आपके पास कंप्यूटर का नॉलेज होना चाहिए, ये कहने। और देखिए इसमें study computer science computer application as one of the subject in their school और कॉलेज करिकुलम, यानी कि आपके पास एक कॉलेज या स्कूल टाइम में कंप्यूटर साइंस के जानकारी हो, पढ़े हो आप, कंप्यूटर का नॉलेज होना चाहिए। तो फ्रेंड ये थी आज की कंप्लीट इंफॉर्मेशन। आपको आज की इंफॉर्मेशन कैसी लगी प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। और फ्रेंड राजस्थान राजस्थान लोक सेवा आयोग द्वारा भी मेल एवं फीमेल कैंडिडेट के लिए ये भी शानदार वैकेंसी आई हुई है, जिसका फॉर्म अप्लाई होना एक, एक दिसंबर से शुरू हो गया है। इसमें बहुत सारे पोस्ट थे, जैसे कि चिकित्सा अधिकारी, सहायक सांख्यिकी अधिकारी, सहायक कृषि अधिकारी, सहायक निदेशक, वरिष्ठ वैज्ञानिक अधिकारी की पाँच सौ अट्ठासी पोस्ट है। इसके लिए भी आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड, आज की जानकारी आपको सही लगी हो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, और यदि आपको पसंद आया तो लाइक एवं शेयर जरूर करना। तो चलिए गाइज मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।